बिहार के भागलपुर की एक महिला जो खुद को नौकरानी बताकर बड़े बड़े शहरों में जाती है और वहां जाकर चोरी करती है। और आपको बता दें कि अब तक उसने लगभग 100 से भी ज़्यादा घरों में चोरी की है और इसके साथ साथ उसके खिलाफ दिल्ली में 26 मामले दर्ज भी किए गए हैं। महिला का नाम पूनम शाह उर्फ काजल है, जो कि बिहार के भागलपुर की रहने वाली है, जिसने दिल्ली, जोधपुर, कोलकाता, गाजियाबाद समेत कई शहरों में जाकर लोगों को निशाना बनाया है और वहां जाकर लाखों रुपए के जेवरात और पैसे की चोरी की है और उसने चोरी किए गए पैसे से दिल्ली में अपना एक शानदार घर भी बनवा लिया है। काजल जिस भी घर में जाती है वहां खुद को नौकर बताती है और वहां काम करने लगती है, जिसके बाद कुछ समय बीतने पर वो उस घर में चोरी करके फरार हो जाती है। आपको बता दें कि काजल एक शहर से दूसरे शहर जाने के लिए हवाई जहाज की सवारी करती है, यानी कि काजल जब भी चोरी करती है तो चोरी के सामान के साथ फ्लाइट लेकर दिल्ली जाती है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मौजूदा का ये मामला गाजियाबाद से सामने आया है, जब काजल ने गाजियाबाद में 10 लाख रुपए और सोने के गहनों की चोरी की है, जिसके बाद पुलिस ने काजल को आम्रपाली विलेज सोसाइटी के सीसीटीवी फुटेज की मदद से गिरफ्तार किया है। जब काजल की गिरफ्तारी हुई तो उसके पास से तीन लाख रुपए और सोने के जेवरात बरामद हुए हैं, जिसके बाद इंदिरापुरम के क्षेत्राधिकारी अभय मिश्रा ने बताया कि काजल ने पूछताछ के दौरान ये भी बताया है कि ये सभी चोरी चकारी का काम वो अपने साथी बंटी की मदद से करती थी और उसने गिरफ्तारी से पहले की भी चोरी बंटी की मदद से ही की थी, जहां वो सबसे पहले फ्लाइट लेकर गाजियाबाद गई और उसके बाद वहां जाकर उसने विपुल गोयल के घर को अपना निशाना बनाया और उसके बाद उसके घर जाकर अपने आप को बेचारी और दुखियारी बताकर नौकरी मांगी और जब उसे वो नौकरी मिल गई तो पहले तो वो कुछ दिन अच्छे से घरेलू सहायिका के रूप में काम की और उसके बाद एक दिन उसने मौका देखकर बंटी को बुलाया और फिर दोनों अपने साजिश के अनुसार चोरी करने के लिए सबसे पहले विपुल गोयल की पत्नी को काजल ने अपनी बातों में उलझाए रखा और इसी बीच बंटी ने विपुल गोयल के घर की अलमारी से गहने चुराए और दोनों ऑटो रिक्शा से सोसाइटी से बाहर निकल गए और चुराए गए सोने के गहनों को आपस में बांट लिए। उन्होंने बताया कि काजल घरेलू सहायिका के रूप में काम करती है और जब उसे काम नहीं करना रहता है तो वो दिल्ली के उत्तम नगर में रहती है। पुलिस ने बताया कि काजल ने ये भी स्वीकार किया है कि उसने चोरी किए गए जेवर की मदद से दिल्ली के उत्तम नगर में एक जमीन खरीदी और अब वहां मकान भी बनवा लिया है। यानी कि काजल अब तक इतनी पैसे की चोरी कर चुकी है कि अब उसके पास दिल्ली के उत्तम नगर में एक शानदार मकान भी है, जो उसने चोरी के पैसे से ही बनवाया है। पुलिस के मुताबिक काजल ने यह भी स्वीकार किया है कि उसने अब तक कम से कम 100 घरों में चोरी की है और एनसीआर के जिलों में उसके खिलाफ 26 मामले दर्ज किए गए हैं। उसने कहा कि वो चोरी करने के लिए दूसरे शहर विमान से जाती है और वहां चोरी करके वापस भी दिल्ली विमान से ही आती है। पुलिस ने कहा कि काजल की गिरफ्तारी के बाद अब उसकी सभी अवैध संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा और उसके खिलाफ सख्त गैंगस्टर अधिनियम के तहत कार्रवाई की जाएगी। हालांकि काजल का पार्टनर बंटी और चोरी के गहने खरीदने वाला सुनार फरार हो गया है, लेकिन पुलिस उन्हें भी जल्द पकड़ने के लिए छापेमारी कर रही है। बाकी इसको लेकर जो भी अपडेट्स आएगा हम आपको बताएंगे। आप भी इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।